एक छोटे से गांव में रामू नामक लड़का रहता था। उसके दोस्त थे रामू की, राजू और श्यामू। एक रोज उन्होंने सोचा कि वे अपनी उस गांव के पुराने हाथी मेला में जाएंगे।
चलो दोस्तों, हम हाथी मेला चलें।
रुको, क्या तुम्हें याद है हमें कहानी सुनाने वाले ने कहा था कि रात में जंगल में ना जाना।
ओह, तू भी ना कितना डरपोक है। चलो, हम अकेले नहीं हैं।
वे तीनों हाथी मेला के लिए रवाना हुए। मेला बहुत धूमधाम से चल रहा था, पर जब रात हुई तो वे तीनों घर की तरफ लौटने के लिए निकले।
यार, मैं अपना रास्ता भूल गया हूँ।
कोई बात नहीं, हम एक साथ हैं।
हाँ, पर ध्यान से चलो, जंगल में भूत हो सकते हैं।
जब वे जंगल में चल रहे थे तो वे अचानक एक बड़े वृक्ष के पास पहुंचे।
देखो, यहाँ कुछ अजीब हो रहा है।
उन्होंने वृक्ष के पास जाकर देखा तो उन्हें एक पुरानी हवेली दिखाई दी।
क्या यहाँ कोई रहता है?
पता नहीं, पर हमें यहां नहीं रहना चाहिए।
पर रामू उनकी बात नहीं मानता और हवेली में घुस गया। वहां उसने एक पुरानी किताब देखी। उसने उसे लिया और पढ़ने लगा।
नहीं रामू, यहाँ से चलो, यहाँ कुछ अच्छा नहीं लग रहा।
पर रामू उसकी बात नहीं मानता और किताब पढ़ता रहता है। तभी उसने सुना कि कोई चीख रहा है।
यहाँ कौन है? क्या कोई हमारे साथ खेल रहा है?
पर कोई जवाब नहीं मिला। रामू और उसके दोस्त डर के मारे थे। फिर उन्होंने सोचा कि उन्हें तुरंत वहां से बाहर निकलना चाहिए। जब वे बाहर निकले तो उन्हें पता चला कि वह हवेली भूतिया थी। रामू ने अपनी होशियारी से जीवन बचाया और अपने दोस्तों को भी साथ लाया।
अब समय है हमें घर जाने का।
इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमें अपने दोस्तों की सुनना चाहिए और उनकी सलाह का पालन करना चाहिए। हमें कभी भी खतरे में नहीं जाना चाहिए। यह हमें यहाँ सीखने को मिलता है कि जंगल में रात में नहीं जाना चाहिए। यहाँ भूतिया हो सकती हैं और हमें अपने जीवन को बचाने के लिए हमें सावधानी बरतनी चाहिए।